Hello everyone, welcome to OOkul, India के सबसे अफोर्डेबल लर्निंग प्लेटफॉर्म में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आइए अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाएंगे, that is environment by Shankar IAS academy. और इसका जो पहला चैप्टर है जिसको लेकर हम लोगों ने बात स्टार्ट की है वो है Ecology का, ठीक है। और इस चैप्टर के हम लोग आज पार्ट थर्ड में बात करने वाले हैं। अभी तक इस चैप्टर में हम लोग जो मेन बात कर रहे थे वो था कि लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, ठीक है। लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बारे में हम लोगों ने बात की थी और उसमें हमने बात किया था कि जो पहला लेवल है that is individual के बारे में हमने बात की थी, फिर हमने बात की थी पॉपुलेशन के बारे में, उसके बाद कम्युनिटी और उसके बाद ecosystem. ये चार लेवल्स की हम लोग बात कर चुके हैं। दो लेवल्स की बात करनी और बाकी है, that is biome and biosphere, ठीक है। तो ये क्या है, इनको आज हम बहुत डिटेल में जानेंगे, इनके बारे में समझेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से फिर से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि जो लोग इस कोर्स को फॉलो कर रहे हैं, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लोगों तक ये बात ज़रूर पहुंचाएं कि इस तरीके का कोई कोर्स वगैरह जो है वो चल रहा है यहाँ पर इस प्लेटफॉर्म पर, ठीक है। और बाकी इस कोर्स का जो, अ, फुल वर्जन है, मतलब मैं कहूँगा फुल वर्जन का मतलब है कि with the along with the quizzes and along with the notes, ठीक है, वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। आप लोग उस पर जाके एनरोल कर सकते हैं। बहुत ही रीजनेबल रेट्स पे वो कोर्स अभी अवेलेबल है और जितना जल्दी आप लोग उस पर एनरोल कर लेंगे उतना फ़ायदा होगा, क्योंकि धीमे धीमे जैसे जैसे कोर्स में आपके वीडियोस, नोट्स, क्विजेज वगैरह ऐड होते चले जाएंगे तो कोर्स का रेट जो है वो बढ़ेगा। तो जितना जल्दी हो सके आप लोग जाके उसमें एनरोल कर लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक जो है वो कोर्स का एनरोल करने का दिया हुआ है, ठीक है। और बाकी जो लोग चैनल पे नए हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों को भी कंटेंट पसंद आ रहा है, ठीक है, तो आप लोग भी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशंस वगैरह आप लोगों से मिस बिल्कुल भी ना हो, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। देखते हैं आज हमें क्या किस चीज से स्टार्ट करना है। देखिए आज हम बात करेंगे the fifth level of organisation के बारे में, that is your biome, ठीक है। देखिए क्या होता है biome, the terrestrial part of the biosphere. अभी biosphere क्या है इसको हम आगे देखेंगे। biosphere के लिए फिलहाल आप इस वर्ड से इसको समझ सकते हैं, बायो मींस लाइफ, ठीक है। ऐसा स्फेयर जहां पर लाइफ एग्जिस्ट करती है उसका terrestrial पार्ट, terrestrial पार्ट मतलब जो लैंड का पार्ट है उसको बोला जाता है biome, ठीक है। Is divisible into enormous regions. Divisible मतलब उसको बांटा गया है एनॉर्मस रीजन्स में, यानी कि बहुत बड़े-बड़े रीजन्स में बांटा गया है जिनको बोला जाता है बायोम्स, ठीक है। And they are characterized by, they are characterized by climate, vegetation, animal life and general soil type. मतलब इन बायोम्स में क्या होता है, अलग-अलग तरीके का क्लाइमेट होता है, ठीक है, वेजिटेशन अलग-अलग होती है, एनिमल लाइफ अलग-अलग तरीके की पाई जाती है और जो सॉइल टाइप्स हैं वो भी कैसे होते हैं, अलग-अलग होते हैं, ठीक है। No two biomes are alike. जैसे हमने लास्ट पार्ट में बात की थी पिछले लेक्चर में कि किसी भी स्पीशीज का जो निश होता है, ठीक है, जो निश होता है वो अलाइक नहीं होता है, वो यूनिक नहीं होता है। सिमिलरली जो बायोम्स की अगर हम बात करें तो बायोम्स भी जो है वो अलाइक नहीं होते, दो बायोम्स कभी भी अलाइक नहीं होंगे। जो क्लाइमेट है वो डिटरमाइन करता है the boundaries of a biome.
कि एक biome से दूसरे biome में जब ट्रांजिशन होता है तो वो किस आधार पर होगा, क्लाइमेट के आधार पर, यानी कि एक biome जो है वो क्लाइमेट के रिस्पेक्ट में आप कहेंगे कि फिक्स है। And abundance of plants and animals found in each one of them, ठीक है। The most important climatic factors are, अब यहां पर बात की गई है क्लाइमेट डिटरमाइन करता है, तो क्लाइमेट के कौन से फैक्टर्स हैं, वो है आपके टेम्परेचर यानी कि तापमान और precipitation. Precipitation can be in the form of rain, it can be in the form of snow, hails, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अब देखिए आपकी बुक में भी एक डायग्राम दिया हुआ है, लेकिन that is, uh, मतलब बहुत अच्छा मुझे नहीं लगा, वो एक ट्रायंगल के फॉर्म में दिया गया, तो मैंने आपको यहाँ पर इस चीज को थोड़ा समझाने की कोशिश की है। देखिए जो इसका एक्स एक्सिस है वहां पर दिया गया है average annual temperature in degree Celsius, और जो वाई एक्सिस है वहां पर दिया गया है एनुअल प्रेसिपिटेशन, यानी कि जितनी भी आपकी बारिश वगैरह, रेनफॉल, स्नोफॉल कुछ भी है इन टर्म्स ऑफ सेंटीमीटर में, ठीक है। तो देखिए यहां पर जिस तरीके से दिखाया गया, मैं थोड़ा सा आपको डायग्राम समझा दूं कि किस तरीके से पढ़ना है डायग्राम को। ट्रॉपिकल rain forest आपको यहां पर दिखाया गया है, इसका मतलब क्या है कि ट्रॉपिकल rain forest में क्या हो रहा है, यहां पर टेम्परेचर जो है, क्योंकि ट्रॉपिकल रीजन है तो टेम्परेचर क्या होगा, ज्यादा होगा। आप देख सकते हैं टेम्परेचर हायर साइड में है 30 डिग्री के आसपास, और रेनफॉल भी क्या है, क्योंकि rain forest है तो रेनफॉल भी क्या होगी, ज्यादा होगी, ठीक है। सिमिलरली आप इस तरफ को आ जाइए टेम्परेट rain forest, तो टेम्परेट rain forest में क्या है कि टेम्परेट रीजन में हम लोग आ गए तो रेनफॉल जो है वो तो अभी भी ज्यादा है क्योंकि rain forest है, लेकिन टेम्परेट का मतलब क्या है कि ट्रॉपिकल से टेम्परेचर थोड़ा सा कम होगा, ठीक है। इसी तरीके से आप इसमें देखते रहिएगा, ठीक है। जैसे कि देखिए सब ट्रॉपिकल desert है, तो इसमें क्या है कि आपका desert है तो यानी कि आपका क्या होगा कि टेम्परेचर तो ज्यादा है और बारिश बिल्कुल भी बहुत कम है, ठीक। सिमिलरली अगर हम बात कर लेते हैं tundra रीजन की, तो tundra रीजन में क्या है, हमें पता है कि यहाँ पर आइस वगैरह होती है तो माइनस में टेम्परेचर है, ठीक है, और बारिश वगैरह जो है, जो रेनफॉल प्रेसिपिटेशन वगैरह है वो भी बहुत कम है, ठीक है। इस तरीके से आप इस डायग्राम को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, याद रख सकते हैं। काफी अच्छा ये डायग्राम है और इसको आप लोग चाहें तो एग्जाम में अपने बना भी सकते हैं अगर आप लोगों से कहीं पर इस तरीके का कोई बायोम्स के संबंधित अगर कोई सवाल पूछा जाता है तो, ठीक है। यानी कि basic this is your distribution of biomes, ठीक। इसके बाद बुक में ही आपके एक इस तरीके का एक टेबल दी गई है, थोड़ा सा बायोम्स के बारे में हम लोग देखते हैं कौन कौन से बायोम्स होते हैं, कौन सा रीजन है, कौन सा फ्लोरा और कौन सा फौना वहां पर पाया जाता है, ठीक है। फ्लोरा का मतलब होता है आपका जो वेजिटेशन है वो, ठीक है, that is your related to vegetation, and fauna is your related to your wild life, that is your animal life, ठीक है। चलिए इसको देखते हैं जल्दी से क्या है। नेम ऑफ द biome सबसे पहला है that is tundra. किस रीजन में पाया जाता है? That is northern and southern most regions of the world adjoining the ice bound poles, जहां पर आइस बाउंड होती है वहां पर, ठीक। यहां पर देखिए जो ट्रीज वगैरह है वो काफी कम है, ठीक है, devoid of trees except stunted shrubs in the southern part of the tundra biome. Ground flora includes lichen, mosses and sedges, ठीक है। सेजेस भी एक तरीके के जो ये घास वगैरह टाइप होते हैं उस तरीके का ही होता है, ठीक है।
The typical animals जो यहाँ पर पाए जाते हैं that is reindeer, arctic fox, polar bear, snowy owl, lemming, arctic hare, ptarmigan, reptiles and amphibians are almost absent. ठीक है, रेप्टाइल्स और एम्फीबियंस यहाँ पर नहीं होते हैं। एक नाम दिया गया है ptarmigan, this ptarmigan is a kind of a bird. ठीक है, ये एक प्रकार की बर्ड होती है। इसके बाद अगला है taiga. देखिए इनको हम यहाँ पर बहुत ज्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि जो हमारा थर्ड चैप्टर है that is your terrestrial ecosystem, वहां पर हम इनको बहुत ज्यादा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, फिलहाल यहाँ पर जो बुक में दिया गया उसको थोड़ा बहुत हम देख लेते हैं तो थोड़ा बहुत आइडिया आपको यहाँ से भी मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद taiga की हम बात करते हैं तो कहां पर पाया जाता है, इसका लोकेशन या रीजन कौन सा है? Northern Europe, Asia and North America. Moderate temperatures than tundra, यहां पर जो टेम्परेचर है वो tundra से थोड़ा कम होगा। Also known as boreal forest, ध्यान रखिएगा इसको boreal फॉरेस्ट भी बोला जाता है। तो जब आप यहाँ पर ऊपर डायग्राम में देख रहे हैं आपको boreal फॉरेस्ट दिखाई दे रहा है। ठीक है, this boreal forest is nothing but your taiga. ठीक है, ये taiga ही है। ठीक है ना, चलिए आगे देख लीजिए इसमें क्या दिया गया इसके फ्लोरा एंड फॉना के बारे में। The dominating vegetation is coniferous evergreen mostly spruce with some pine and firs. ठीक है, जो फॉना है यहाँ पर they are birds, hawks, fur bearing carnivorous, little mink, elks, puma, Siberian tiger, wolverine, wolves etcetera. Elks जो है वो डियर फैमिली का एक लार्जेस्ट स्पीशीज है। ठीक है, डियर फैमिली का होता है एल्क्स। ठीक, चलिए इसके बाद आगे देख लीजिए temperate deciduous forest. Temperate deciduous, deciduous आप लोगों को नाम से ही पता है, डेसिडुअस का मतलब है जो साल में एक समय पर अपने क्या करते हैं, पत्ते गिराते हैं। ठीक है, and they become naked at that time. Extends over central and southern Europe, eastern North America, western China, Japan, New Zealand etcetera. Moderate average temperature and abundant rainfall. ठीक है, रेनफॉल यहां पर ज्यादा है और एवरेज टेम्परेचर जो है वो मॉडरेट है, यानी कि बहुत ज्यादा नहीं है। फ्लोरा कौन कौन से हैं, वेजिटेशन देख सकते हैं, beech, oak, maple and cherry. Most animals are familiar vertebrates and invertebrates. They are, are generally, these are generally most productive agricultural areas of the earth. Most productive agricultural areas की हम बात करें तो कौन सा है, that is your temperate deciduous forest. ठीक है, इसके बाद हम और आप कहेंगे कि इक्वेटर की तरफ को आएंगे तो we will reach tropical rain forest areas, tropical areas in the equatorial regions which is abound with life. ठीक है, टेम्परेचर एंड रेनफॉल जो है बहुत ज्यादा है, क्यों? क्योंकि इक्वेटर के पास है तो इक्वेटर के पास क्या होगा, टेम्परेचर ज्यादा होगा और rain forest है तो यहाँ पर बारिश भी बहुत ज्यादा होती है। Tropical rain forest covers about 7% of the earth surface and 40% of the world's plant and animal species. तो आप इससे समझ सकते हैं कि ये कितना ज्यादा रिच रीजन है, यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी कितनी ज्यादा है, क्योंकि एरिया सिर्फ 7% है, लेकिन जो प्लांट और एनिमल स्पीशीज है वो यहाँ पर वर्ल्ड की 40% यहीं पर पाई जाती है। ठीक है, multiple storey of broaded, broad leaved evergreen tree species are in abundance. Most animals and epiphytic plants are concentrated in the canopy और Tree top zones. Epiphytic plants का मतलब होता है इस तरीके के प्लांट्स जो आपके किसी और प्लांट्स के ऊपर ग्रो करते हैं, ठीक है, but they are not parasites. वो पैरासाइट्स नहीं है, वो आपका जो नेचर में एयर है, सॉइल है, वहीं से क्या है कि अपना जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह है वो लेते हैं। They are known as epiphytic plants, ठीक है। इसके बाद जो अगला आपको biome दिया गया that is savannah biome. इसमें क्या है कि ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। Savanna is most extensive in Africa. इसमें क्या है कि grasses with scattered trees and fire resisting thorny shrubs. Fauna include करता है great diversity of grazers and browsers जैसे कि antelopes, buffaloes, zebras, elephants and rhinoceros. Carnivorous जो है वो है यहाँ पर lion, cheetah, hyena, mongoose and many rodents. Rodents basically आपके होते हैं जो चूहे, मतलब जो प्रजाति है, ठीक है, रोडेंशिया, जो रोडेंशिया होते हैं they are what rodents, यानी कि आप कह सकते हैं जो कुतरने वाले होते हैं, they have got very good incisors, ठीक है, जैसे चूहा आप ले सकते हैं एग्जांपल के तौर पे, ठीक है। इसके बाद जो अगला है that is your grassland. Grassland आपको नाम से ही पता है कि यहां पर मेजर क्या होगा, ग्रास। कहां पर पाया जाता है? North America, Ukraine etcetera. Temperate conditions with low rainfall, बारिश थोड़ा सा कम है। ग्रासेस डोमिनेट द वेजिटेशन, इसीलिए मैंने बोला कि grassland है उसका नाम है। फौना क्या क्या होता है? लार्ज हर्बीवोरस जैसे कि bison, antelope, cattle, rodents, prairie dog, wolves and a rich and diverse array of ground nesting birds, ठीक है, ऐसी बर्ड्स जो ग्राउंड में नेस्ट बनाती है वो यहाँ पर पाई जाती है। और यहाँ पर क्या कहते हैं कि हर्बीवोरस क्यों है? क्योंकि ग्रास ज्यादा है, ठीक है, और ग्रास ज्यादा क्यों है? क्योंकि रेनफॉल कम होती है, तो यहाँ पर ज्यादा बड़े पेड़ वगैरह जो है वेजिटेशन ज्यादा नहीं हो पाती, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं deserts. Continental interiors with very low और sporadic rainfall with low humidity, क्योंकि बारिश वगैरह बहुत कम है तो इसलिए desert है, रेगिस्तान यहाँ पर होता है। The days are very hot, क्योंकि रेत है, ठीक है, यहाँ पर जनरली क्या होती है, सैंड होती है, तो डेज जो है, जो दिन का समय होता है वो बहुत ज्यादा गर्म होता है और नाइट्स जो है वो ठंडी होती है, ठीक। The flora is drought resistance such as cactus, euphorbia and sage brush. ये एक तरीके की सारे के सारे इस तरीके की जो मतलब आप एक तरीके से कह सकते हैं ड्राउट रेजिस्टेंस ये वेजिटेशन है, ठीक है। और फौना यहाँ पर क्या पाया जाता है? Reptiles, small mammals and birds, ठीक है, ये आपके desert के हैं। मैं फिर से कहूंगा कि ये जो हमने सात यहाँ पर पढ़े हैं, हम इनको जो हमारा तीसरा चैप्टर है that is terrestrial ecosystem, वहां पर एक बार और बहुत अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। यहां पर फिलहाल जितना ये बुक में दिया गया है इसको हम लोगों ने देख लिया है, ठीक है। इसके बाद अब इसी को मैंने थोड़ा सा मैप में दिखाने की कोशिश की है। I hope कि ये मैप सही है क्योंकि मैंने ये इंटरनेट से लिया हुआ है, तो I hope कि ये मैप काफी सही है, मैंने इसको काफी मतलब मैच करने की कोशिश की है, ठीक है। तो आप इसमें भी थोड़ा सा देख के आइडिया लगा सकते हैं कि कौन से रीजन में कौन सा biome होगा, ठीक है। थोड़ा सा इसको आप देख के रेफरेंस यहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद aquatic जोन्स की हम बात कर लेते हैं, क्योंकि अभी तो हमने बात करी terrestrial जोन्स की। aquatic सिस्टम्स को जनरली क्या है कि बायोम्स नहीं बोला जाता है, they are not called biomes, however they are divided into distinct life zones. यहां पर भी डिस्टिंक्ट लाइफ जोन्स होता है with regions of relatively distinct plants and animal life, ठीक है।
हालांकि हम इसको क्या कहते हैं कि बायोम्स नहीं बोलते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि aquatic सिस्टम में हर जगह पर जो है वो एक ही तरीके की लाइफ होती है, ठीक है, ऐसा नहीं है। लाइफ जोन जो है वो डिफरेंट है, प्लांट्स और एनिमल स्पीशीज जो है वो भी यहाँ पर डिस्टिंक्ट पाए जाते हैं, अलग-अलग पाए जाते हैं, ठीक है। जो मेजर डिफरेंस है between the various aquatic zones वो किसकी वजह से है देख लीजिए। मेजर एक तो है सैलिनिटी की वजह से, यानी कि जितना उसमें सॉल्ट वगैरह है उसकी वजह से, डिसॉल्व्ड न्यूट्रिएंट्स का क्या लेवल है उसकी वजह से, वाटर का टेम्परेचर क्या है उसकी वजह से, और डेप्थ ऑफ सनलाइट पेनिट्रेशन कि कितना आपके किसी भी वाटर बॉडी या aquatic बॉडी के ऊपर सनलाइट पेनिट्रेट कर सकती है, उसके आधार पर भी जो है ये डिफरेंस है, ठीक है। यहां पर कुछ aquatic इकोसिस्टम्स के नाम दिए गए हैं, जैसे पहला है fresh water ecosystem. Fresh water ecosystem are classified as lotic. Lotic का मतलब होता है मूविंग वाटर और लेंटिक, लेंटिक का मतलब होता है स्टिल और स्टेगनेंट वाटर, यानी कि लोटिक का मतलब है जो पानी बह रहा है, जो पानी चल रहा है, और लेंटिक का मतलब है जो पानी रुका हुआ है, ठहरा हुआ पानी है, ठीक है। तो लोटिक वाटर सिस्टम में आपके क्या क्या है, fresh water streams, springs, rivulets, creeks, brooks, rivers, ठीक है। ये रिवुलेट्स और ये जो ब्रूक्स वगैरह है, they are also the kind of small streams या स्मॉल रिवर्स, ठीक है। तो यानी कि ये चलने वाली है, जो मूविंग है, ठीक है। इसके बाद लेंटिक है, लेंटिक मतलब है जो स्टिल है, स्टेगनेंट है, जहां पर पानी रुका हुआ है, जैसे कि pools, ponds, some swamps, bogs, lakes, ठीक है। They vary considerably in physical, chemical and biological characteristics. और यहां पर आप एक चीज का ध्यान रखिएगा कि जो सैलिनिटी है वो 5 पीपीटी से कम होती है, ठीक है। 5 पीपीटी का मतलब है 5 पार्ट्स पर थाउजेंड, या आप इसको कह सकते हैं 0.5% से सैलिनिटी कम होती है, ठीक है। इसके बाद अगला आ जाता है marine ecosystem. Nearly three quarter of the earth surface is covered by ocean with an average depth of 3750 meter and with salinity 35 ppt, यानी कि साढ़े तीन परसेंट से ज्यादा जो है वो सैलिनिटी अगर होगी, ठीक है, यानी कि नमक उसमें पाया जाएगा पानी में, तो दैट बिकम्स योर सेलाइन, ठीक है, उसको बोला जाता है फिर marine ecosystem. About 90% of which is sodium chloride, ठीक है। इसके बाद अगला है एस्चुरीज। एस्चुरीज में क्या है, कोस्टल ब्लेज, जो रिवर का माउथ होता है वो, टाइडल मार्शेस, यानी कि जो टाइड से जो मार्शेस वगैरह बनते हैं, जो मार्शी लैंड्स होती है, दे फॉर्म द एस्चुरीज, ठीक है। एस्चुरीज में क्या होता है, fresh water from the river meet the ocean water and the two are mix by the action of tides, ठीक है, क्योंकि टाइड्स जब आती है तो क्या होता है कि ओशन का वाटर राइज करता है और उसके साथ जो रिवर का वाटर आ रहा है it gets mixed. Estuaries are highly productive as compare to the adjacent river और सी। तो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि estuary का जो रीजन है, यानी कि आप कहेंगे कि जो दो तरीके का हमारा जहां पर, अ, ट्रांजिशन जोन हो रहा है, ठीक है, जो ट्रांजिशन जोन हो रहा है, तो आप इसको कह सकते हैं कि इट्स अ नियर इकोटोन। मैं ये नहीं कहूंगा कि it's a complete ecotone, but it's it can become a near ecotone. और ये नियर इकोटोन होने की वजह से यहाँ की जो प्रोडक्टिविटी है वो काफी ज्यादा है, ठीक है। बाकी दो टाइप के यहाँ पर aquatic ecosystem और दिए गए हैं, one is your coral reef, another one is your mangrove. दोनों के दोनों बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो पूरा का पूरा aquatic ecosystem के बारे में पूरी की पूरी जानकारी यहां पर दी गई है, इसको हम लोग अपने चैप्टर 4 जो aquatic ecosystem का चैप्टर है वहां पर और ज्यादा डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है।
फिलहाल के लिए biome में इतना ही है जो इस चैप्टर में दिया गया है। अगला जो लास्ट लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, the biggest level of organisation की हम बात कर लेते हैं, that is your biosphere. Biosphere क्या है? Biosphere is a part of the earth where life can exist, ठीक है। Biosphere represents a highly integrated and integrated zone comprising of air यानी कि एटमॉस्फेयर, वाटर यानी कि हाइड्रोस्फीयर एंड लैंड यानी कि लिथोस्फीयर, ठीक है। बुक में आपके एक तीन सर्कल बना के दिए गए हैं, मैंने उसको थोड़ा सा और ज्यादा क्रिएटिव तरीके से आप लोगों को दिखाने की कोशिश की है। यहां पर आप देख सकते हैं, देखिए दिस इज योर लिथोस्फीयर, ये आपका लिथोस्फीयर है, दैट इज योर लैंड का पोर्शन है ये, ठीक है। दिस इज योर लैंड, रुकिए इसको दूसरे कलर से लिखने की कोशिश करते हैं, दिस इज योर लैंड, ठीक है। इसके बाद ये आपका हाइड्रोस्फीयर है यानी कि दिस इज योर वाटर, और ये आपका जो ऊपर है दिस इज योर एयर, ठीक है, ये एटमॉस्फेयर है यानी कि ये एयर है। तो इन तीनों को मिला के, ये वाला जो रीजन है, ये तीनों को मिला के जहां पर आपकी लाइफ एग्जिस्ट करेगी दैट बिकम्स योर biosphere, यानी कि यहां पर आप कह सकते हैं लाइफ एग्जिस्ट, यहां पर लाइफ एग्जिस्ट करती है, दिस इज योर biosphere, ठीक है। बुक में आप देखेंगे तो एक बहुत ही सिंपल सा डायग्राम बना हुआ है इस तरीके का, आपको तीन सर्कल बने हुए दिखाई देंगे, ठीक है, कि this is your air, this is your land and this is your water, ठीक है। एटमॉस्फेयर, लिथोस्फीयर और बायो, आपका जो हाइड्रोस्फीयर है वो, और ये जो बीच का पोर्शन है इसको दिखाया गया होगा आपका biosphere, ठीक है। चाहे तो आप वहां से भी देख लीजिएगा, लेकिन कंफ्यूज मत होइएगा, चीज बिल्कुल सेम है। मैंने थोड़ा सा उसको ज्यादा इलस्ट्रेटिव तरीके से यहाँ पर दिखाया, बाकी चीज जो है कंसेप्ट जो है वो बिल्कुल सेम है, ठीक है। इसके बाद देख लीजिए इसमें क्या लिखा गया है कि it is a narrow layer around the surface of the earth, ठीक है। सरफेस के अर्थ के ऊपर, जो अर्थ का सरफेस है उसके ऊपर ये एक नैरो लेयर है, एक पतली सी लेयर है। If we visualise the earth to be the size of an apple, अगर हम अर्थ को एक एप्पल के साइज का मानते हैं, यानी कि सेब के साइज का मानते हैं, तो biosphere कितना होगा? Biosphere would be as thick as its skin, यानी कि जो उसका छिलका होता है, जो सेब का, जो एप्पल का छिलका होता है, उसके बराबर होगा biosphere की थिकनेस, ठीक है। यानी कि आप समझ सकते हैं कि कितने रीजन में जो है वो अर्थ में लाइफ एग्जिस्ट करती है। Life in the biosphere is abundant between 200 metres, यानी कि six, six, six sixty feet below the surface of the ocean and about 6000 metres, that is 20,000 feet above sea level. तो आप समझ सकते हैं कि लाइफ कहां से कहां तक एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। पानी से 200 मीटर नीचे, यानी कि सरफेस ऑफ द ओशियन से 200 मीटर नीचे, और जो आपका सी, सी लेवल है, ठीक है, सी लेवल से छह सौ, छह हजार मीटर ऊपर तक, ठीक। Biosphere is absent at extremes of the north and south pole. जो हमारे नॉर्थ पोल और साउथ पोल है वहां पर biosphere जो है वो एब्सेंट है। क्यों एब्सेंट है? क्योंकि the highest mountains and the deepest oceans since existing hostile conditions there do not support life. वहां पर काफी ज्यादा हॉस्टाइल कंडीशंस है और वहां पर लाइफ नहीं है, ठीक है, लाइफ नहीं है, उसकी वजह से क्या है कि they are not considered as biosphere, वहां पर biosphere नहीं है, ठीक।
Occasionally spores of fungi and bacteria do occur at great heights beyond 8000 meters. इस हाइट से अगर ऊपर हम बात करें तो हमें कहीं कहीं पर जो है वो फंगाई और बैक्टीरिया देखने को मिलता है, but they are not metabolically active. वो मेटाबॉलिकली एक्टिव नहीं है, उनका मेटाबॉलिज्म जो है वो नहीं होता, ठीक है, इट्स जीरो। तो इसलिए वो biosphere रिप्रेजेंट नहीं करते हैं, they represent only dormant life, यानी कि उनकी जो लाइफ है वो एक्टिव नहीं है, इट्स अ डॉर्मेंट लाइफ, ठीक, इसलिए उसको आप कह सकते हैं कि वो biosphere का पार्ट नहीं है, या they do not constitute the biosphere, ठीक। आगे दिया गया है कि the energy required for the life within the biosphere comes from the sun. अब biosphere का मतलब है लाइफ, और लाइफ को एग्जिस्ट करने के लिए क्या चाहिए? एनर्जी, ठीक है। तो एनर्जी कहां से मिलेगी? एनर्जी मिलेगी सन से, ठीक है, क्योंकि हमने बात की है कि sun is the prime source of energy for all the activities on the earth, ठीक है। चाहे हम उसको डायरेक्टली ले रहे हैं, प्लांट्स उसको प्लांट्स डायरेक्टली लेते हैं, हम उसको इनडायरेक्टली ले रहे हैं, बट जो मेजर सोर्स ऑफ एनर्जी है, जो प्राइम सोर्स ऑफ एनर्जी है, वो क्या है? सन है, ठीक है। आगे दिया गया है the nutrients necessary for living organisms come from the air, water and soil. जो मेजर न्यूट्रिएंट्स की जरूरत पड़ती है वो हमें कहां से मिल रहा है? एयर, वाटर एंड सॉइल से। इसीलिए इन तीनों का पार्ट जो है वही क्या बनता है? biosphere, ठीक। The same chemicals are recycled over and over again for life to continue, ठीक है। केमिकल का रिसाइकलिंग होती है और बार बार एक के बाद मतलब साइकिल के तौर पर रिसाइकलिंग होती है, और उससे क्या होता है कि जो लाइफ है वो चलती रहती है। लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो है they are not uniformly distributed throughout the biosphere. अब ये भी एक बात है कि क्या हमने ये तो बोल दिया कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स जहां पर पाए जाते हैं या यहां पर लाइफ एग्जिस्ट करती है that is biosphere, लेकिन क्या सारे का सारा जो biosphere की हम लोगों ने बात करी है, जो हम कह रहे हैं कि पूरा का पूरा biosphere है, वहां पर क्या जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो सारे के सारे बराबर जगह पाए जाते हैं, मतलब हर जगह पर बराबर पाए जाते हैं? ऐसा नहीं है, they are not uniformly distributed, ठीक है, वो समान रूप से डिस्ट्रीब्यूटेड या फैले हुए नहीं है। Only a few organisms live in the polar regions. Polar regions जो है वहां पर कुछ कम ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, और जबकि हम बात करें जो ट्रॉपिकल rain forest है वहां पर डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है प्लांट्स एंड एनिमल्स की, ठीक है। जो मैंने आपको भी ऊपर भी बताया था कि वो सेवन परसेंट एरिया है ट्रॉपिकल rain forest का, लेकिन वहां पर forty percent of the species जो है वो पाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी यही लिखा गया है कि fifty percent of the global biodiversity जो है वो ट्रॉपिकल rain forest के रीजन में पाई जाती है, और पोलर रीजन की अगर हम बात करें तो वहां पर आपके प्लांट ऑर्गेनिजम्स, आपके एनिमल ऑर्गेनिजम्स दोनों ही बहुत कम है, ठीक है। तो ये था about the biosphere and biome. और अभी तक हम जो है इस चैप्टर में छह के छह जो लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, starting from individual, population, community, ecosystem, biome and biosphere, इसको हम डिस्कस कर चुके हैं। अब I hope कि आपको जो चीजें हैं ये बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गई होंगी। अब जो हमारा अगला लेक्चर होगा कल का, उसमें हम इसका चैप्टर का, इस बुक का सेकंड चैप्टर जो है वो स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया, ठीक है। अपना फीडबैक वगैरह जरूर दीजिएगा कि आप लोगों को ये चीज किस तरीके का इस चैप्टर में जो डिस्कशन वगैरह हमने किया है, ठीक है, जो भी एक्स्ट्रा इलस्ट्रेशंस वगैरह आप लोगों के लिए दिखाए गए हैं, जो फिगर्स वगैरह, जो इमेजेस वगैरह दिखाई गई हैं, वो आपको किस तरीके से लगी है, वो एफर्ट आप लोगों को पसंद आया है या नहीं आया है, या उसमें कोई स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट है, वो आप हमें ज़रूर बताइएगा। ठीक है, तो ये चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट होता है। अगला चैप्टर जो है सेकंड चैप्टर, वो हम कल के लेक्चर से स्टार्ट करेंगे। तो अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स अपने कलीग्स के साथ। कम से कम दस लोगों तक इसको ज़रूर शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इस चीज़ के बारे में पता लग सके। बाकी हमसे ज़्यादा जुड़ने के लिए हमारा Facebook page, Twitter page, Telegram channel का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। अपने कमेंट्स ज़रूर करते रहें, अपनी क्वेरीज ज़रूर पूछें, फीडबैक्स वगैरह ज़रूर देते रहें ताकि कोई स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट हो तो वो हम ज़रूर करें। और मैं फिर से कहूँगा कि जो Full Course है उसमें आप लोग एनरोल कर लीजिए जल्द से जल्द। ठीक है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है। जैसे जैसे कोर्स में कंटेंट ऐड होते जाएगा तो जो इसका रेट है वो बढ़ेगा। ठीक है, और बाकी अगर आप हमसे कोई और बात शेयर करना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारी ईमेल आईडी का यूज़ कर सकते हैं, that is ookul dot C O at the rate Gmail dot com. और बाकी अगर आपको कभी भी और कोई तकलीफ होती है, मान लीजिए कोर्स परचेस करने के टाइम पर या किसी भी टाइम पर अगर आपको कोई और तकलीफ होती है तो मैं आपको एक नंबर देता हूं, इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सएप के थ्रू भी अपनी क्वेरीज रिजॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, that is nine four nine eight zero eight six three eight zero. ठीक है, इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सएप करके कॉल वगैरह नहीं कर सकते हैं, लेकिन व्हाट्सएप के जरिए आप लोग इस नंबर से कॉन्टैक्ट करके अपनी कोई भी अगर डाउट, कोई भी क्वेरी है तो वो रिजॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं कल के लेक्चर में, तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.